कन्या राशि वालों, माँ लक्ष्मी स्वयं कहती है, यह एक नियम बनालो, घर में कभी भी नहीं होगी धन की कमी। जी हाँ मित्रों, आज की वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि मित्रों इस वीडियो में हम आपको धन से संबंधित सभी समस्याओं का निवारण बताने वाले हैं। मित्रों अत्यंत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले मित्रों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जो भी भक्त सच्चे मन से तीन बार जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी लिखेगा, माता रानी का सीधा आशीर्वाद प्राप्त करेगा। मित्रों धन की देवी माँ लक्ष्मी का हिंदू धर्म में काफ़ी महत्व होता है और माँ लक्ष्मी को धन धान्य की देवी कहा जाता है। और ऐसी मान्यता है कि जिस व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है उसे जीवन में किसी तरह की कोई कमी नहीं होती है। मित्रों व्यक्ति के जीवन में सारे सुख होते हैं, वहीं जिन लोगों से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है उनके जीवन में कलेश की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। यूं तो लोग माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय करते हैं, लेकिन मित्रों शास्त्रों के अनुसार धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई है। तो आइए सुनते हैं और जानते हैं उन महत्वपूर्ण बातों के बारे में। जी हाँ मित्रों, शास्त्रों के अनुसार जिस घर में और जो लोग अन्न का सही तरीके से उपयोग करते हैं, अन्न का अपने जीवन में कभी भी अपमान नहीं करते हैं अथवा अन्न का सम्मान करते हैं, वहाँ माँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा बरसती है। साक्षात माँ लक्ष्मी उस घर में निवास करती है मित्रों। जी हाँ, और जो लोग गरीबों व जरूरतमंद लोगों को अन्न देते हैं उनसे माँ लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहती है, क्योंकि मित्रों शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि अन्नदान सबसे बड़ा दान होता है। जी हाँ, आप सभी ने सुना ही होगा कि अन्नदान महादान होता है। जी हाँ मित्रों, स्त्रियों को माँ लक्ष्मी का रूप माना गया है। ध्यान से सुनिएगा, जिस घर में स्त्रियों का सम्मान नहीं होता है वहाँ माँ लक्ष्मी कभी भी वास नहीं करती है। जबकि जो लोग हमेशा स्त्रियों का आदर करते हैं उनके घर परिवार पर माँ लक्ष्मी की हमेशा मेहरबानी रहती है। उस घर में हमेशा खुशहाली रहती है, कभी भी उस घर के लोगों को दुखों का मुंह नहीं देखना पड़ता है। जी हाँ, तो मित्रों अगर आपसे धन की देवी माँ लक्ष्मी रूठ गई है तो सबसे पहले विद्वानों का सम्मान करना सीखें। आपके घर में बड़े बुजुर्ग होंगे, आपके दादा दादी, नाना नानी या बड़े व्यक्ति जो आपसे उम्र में भी बड़े हैं, तो मित्रों इन लोगों का अपने घर में कभी भी अपमान ना करें।
ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपसे रूठ जाती है, बल्कि दूसरी ओर अगर आप इनका सम्मान करेंगे तो माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न हो जाएगी। क्योंकि जो लोग ऐसा करते हैं, जी हाँ, उनसे माँ लक्ष्मी सदैव हमेशा प्रसन्न रहते हैं। और मित्रों, विशेष ध्यान रखिए कि ज्ञानी पुरुष की डांट इंसान को जीवन की कई ज़रूरी चीज़ें सिखाती है और उसके द्वारा दिए गए ज्ञान से व्यक्ति का भविष्य संवर जाता है। हाँ, इसलिए मूर्खों की बहस में खुद को बुद्धिमान समझने से बेहतर है कि किसी ज्ञानी पुरुष की डांट सुन ली जाए। जी हाँ मित्रों, विशेष ध्यान रखिए कि माँ लक्ष्मी आपसे कभी भी नहीं रूठेगी अगर आपने अपने जीवन में इन बातों को अपना लिया। और मित्रों, यदि आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके घर में निवास करे, जी हाँ, आपके घर के धन के भंडार को हमेशा भरा रखे, तो आप कभी भी पूजा स्थल के आसपास टॉयलेट ना बनवाए, शौचालय ना बनवाए। जी हाँ मित्रों, अधिकतर हम घरों में देखते हैं कि जहाँ पर हम हमारे भगवान को स्थापित करते हैं, उसी के आसपास या पीछे की साइड लोग घरों में शौचालय बनवाते हैं। तो मित्रों, पूजा स्थल के नीचे से कोई मोटर, इन्वर्टर आदि चीज़ें जिनका संबंध अग्नि से होता है, इसे भूल कर भी ना रखें। जी हाँ, और मित्रों विशेष ध्यान रखिए कि यदि आप चाहते हैं कि धन की देवी माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से निवास करे, तो आपको अपने पूजा स्थल पर, यानी कि जहाँ पर आपने माता लक्ष्मी जी को विराजमान है, वहाँ पर विशेष ध्यान देना होगा। पूजा का स्थल जो है उसे ईशान कोण में बनाए, वो पूर्व दिशा की ओर करके पूजा करें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आप पर बनी रहेगी मित्रों, और आप समय रहते देखेंगे कि किस प्रकार से आपके जीवन में अनेक प्रकार की कठिनाइयाँ समाप्त हो जाएगी। और मित्रों, यदि आप घर के प्रवेश द्वार को हमेशा स्वच्छ रखें और दरवाजे पर मांगलिक चिन्ह जैसे स्वास्तिक आदि बनाकर रखें, तो ध्यान रहे कि आपके घर में माता लक्ष्मी का आगमन दरवाजे से ही होता है। ऐसे में वह टूटा हुआ ना हो और ना ही उसे खोलते या बंद करते समय किसी प्रकार की आवाज़ आए, क्योंकि मित्रों घर के मुख्य द्वार के नीचे बाहर की तरफ माता लक्ष्मी के पैरों के चिन्ह या लाल या पीले रंग से बनाएं। और मित्रों विशेष ध्यान रखिए कि काम के गट्टे की माला से आप जब भी अपने घर में माता लक्ष्मी का जाप करें तो इसी ही से करें। जी हाँ, माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप स्फटिक या कमल गट्टे की माला से करना अत्यंत प्रभावी होता है और इस उपाय को करने से माता की कृपा शीघ्र ही अपने साधक पर पड़ती है।
और माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए प्रतिदिन अथवा विशेष रूप से, यानी कि मित्रों, शुक्रवार का दिन विशेष माना जाता है। शुक्रवार के दिन श्री सूक्त का पाठ अवश्य करें, साथ ही मिश्री और खीर का भोग लगाएँ। मित्रों, आप देखेंगे कि अपने जीवन में किस तरह से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। और मित्रों, किसी मंदिर में जाकर माता लक्ष्मी को उनकी प्रिय चीज जैसे शंख, कोड़ी, कमल का पुष्प आदि माता के चरणों में अर्पित करें। इस उपाय से आपकी आर्थिक दिक्कतें दूर होगी और माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। जी हाँ मित्रों, विशेष ध्यान रखिए कि माता लक्ष्मी आपसे हमेशा प्रसन्न रहे, इसलिए इन गुणों को और इन उपायों को अपने जीवन में उतारते रहिए। और हाँ मित्रों, शुक्रवार के दिन विशेष रूप से सुबह जल्दी उठें, स्नान ध्यान करके सफ़ेद या क्रीम कलर के कपड़े पहने और श्री यंत्र की पूजा करें। और शुक्रवार के दिन ही आपको पाठ भी करना चाहिए। जी हाँ, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले अपने घर एवं कार्यस्थल में सफाई और पवित्रता पर पूरा ध्यान दें मित्रों। किसी भी अशुद्ध या गंदे स्थान से माता लक्ष्मी रूठ कर चली जाती है, तो इन उपायों का विशेष ध्यान रखिए मित्रों। और मित्रों, अक्सर देवी लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति तो लगभग सभी के घरों में होती है, लेकिन मित्रों, धन धान्य पाने के लिए देवी लक्ष्मी के साथ घर में भगवान कुबेर की मूर्ति या तस्वीर भी रखना जरूरी होता है मित्रों, क्योंकि स्थायी धन लाभ पाने के लिए घर में देवी लक्ष्मी और भगवान कुबेर दोनों की पूजा की जानी चाहिए। भगवान कुबेर उत्तर दिशा के स्वामी माने जाते हैं, इसलिए उन्हें हमेशा उत्तर दिशा में ही स्थापित करना चाहिए। और मित्रों, अक्सर घर में वास्तु दोष भी होता है, तो वास्तु के अनुसार शंख में वास्तु दोष दूर करने की अद्भुत शक्ति होती है। जिस घर में शंख रखा होता है वहाँ हर तरफ पॉजिटिविटी होती है। और शास्त्रों में जिस घर के पूजा स्थल में देवी लक्ष्मी के साथ शंख की स्थापना भी की जाती है और नियमित इसके पूजा करनी चाहिए और करने करते भी है, तो वहाँ देवी लक्ष्मी स्वयं निवास करती है। इसे घर में धन संबंधित परेशानी कभी भी नहीं आती है। और मित्रों, श्रीफल, जी हाँ, नारियल को कहा गया है, इसे देवी लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। श्रीफलों में एकाक्षी नारियल बहुत ही शुभ होता है। जिस घर में एकाक्षी नारियल रखा जाता है और इनकी नियमित पूजा होती है, वहाँ नेगेटिविटी नहीं ठहरती है और ना ही कभी धन धान्य की कमी होती है। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करने के बाद हमने नीचे कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दीजिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों, स्क्रीन पर जो लाल बटन आपको दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। व पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से अभी जुड़ जाइएगा।